गुड मॉर्निंग इस्टुडेंट्स कैसे हैं आप सभी रख होसला वह मंजर भी आएगा खुसियों का चल कर समंदर भी आएगा थक कर न बैठ ऐ मंजिल के मुसाफिर मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा जी हाँ बिल्कुल आपको भी ठक कर नहीं बैठना है बस अपने कर्टब के मार्ग पर धीरे धीरे से चलना है दोड़ना नहीं है आएगा मेथ आपको जरूर आएगा आप आज देखेंगे दूसरी कलास डीलेड फोर्थ समेश्टर की महत होगी सिकंड चैप्टर होगा यह आज पहली कलास एक परकार से दूसरी कलास नाम तो है इसका बट यह पहली कलास है ऐसा क्यों क्योंकि पहले कलास में हमने आपको सिल्ले बश दिखाया था पहले चैप्टर करड़ी वाला हम छोड़ रहे हैं उसको बाद में पढ़ाएंगे चुकि वो थोड़ाफा हमें जो है टप लगता है कि उसको आपको सिखाना बाद में ज़्यादा अच्छा रहेगा पहले नहीं तो पहले वर्ग वर्गमूल घन और घनमूल की बात करेंगे वर्ग मींस स्कॉयर वर्गमूल मींस स्कॉयर रूट क्यूब एंड क्यूब रूट ठीक ध्यान से देखना यहां डेफिनीशन और परिभासा का कोई बिसेस मतलब नहीं है आपसे परिभासा नहीं पूछा किन बता देते हैं कलास को पूरा देखना 10 मिनट में आपको इतना पढ़ाएंगे कि आप बाद में एक घंटा पढ़ोगे तब उतना जाके पूरा होगा तो इसलिए मत सोचना की 10-15 मिनट की कलास में क्या पढ़ा देंगे ठीक ना किसी संख्या को आपस में दो बार अगर गुड़ा कर दें तो जो संख्या प्राप्त होती है वो उसका वर्ग कहलाती है इसी तरह कि इसकी भी क्यूब उक्के भी परिभासा हो जाएगी ठीक न दो का दो में गुड़ा किया चार आया चार क्या है दो का वर्ग है तो अब हम चलते हैं सीधे सीधे कांसेप्ट पर जैसे कोई भी संख्या अगर आप पकड़ते हैं उसका वर्ग करते हैं और फिर उसका वर्ग मूल कर देते हैं तो संख्या पुना हापने रूप में आ जाती है जैसे हमने दो लिया दो का अगर वर्ग करेंगे मतलब दो का घात दो ठीक है और दो के घात दो का आप वर्ग म निकालोगे तो दो आजाएगा कुछ लोगों के दिल में आ रहा होगा कि ये चार का वर्गमूल आखिर भला दो का ऐसे होता है उसको भी दिखाएंगे थोड़ा सबर बनाए रखना तीन लोगे संख्या तीन का वर्ग करोगे मतलब तीन का घाथ दो तो ये नौ हो जाता है अब ये नौ कैसे होता है ये भी आपको दिखाएंगे अभी देखते रहना और फिर जब आप इधर नौ का वर्गमूल करोगे तो फिर से तीन आ जाएगा यहाँ पर हम आपको ये बताना चाहते हैं कि आप कोई भी नमबर लेजिए उसका वर्ग करिए और फिर उसका जो वर्ग आता है जैसे फोर आया वर्गमूल करोगे तो फिर से उसंख्या जाएगी अब हम आपको सिखाएंगे कि कैसे और किस तरह से आप लोग वर्गमूल करते कैसे हैं उसका basic concept समझ लेना कियो की आप लोगों को यह रहता है कि बहुत चोटी कलास देता है तो चलिए बड़ा कुछ देते हैं यह मीटाने उटाने वाला काम आपके सामने नहीं करते थे तो आप लोगों नगता था कलास बहुत च्टी है चलो अब वर्गमूल करना दिखा देता हूँ बिरम ऐसे पहले एक दम छोटा फे चलेंगे में बाई बाई पह फोर का वर्गमूल कैसे करोगे जरा ध्यान से देखना ये ऐसे कालम बनाते हैं नंबर ऐसे लिख देते हैं फिर क्या करते हैं संख्या जो भी होगी उसको पहले दो से भाग करेंगे ये दो का भाग करोगे इसमें दो दूना चार कितना बार गया दो बार गया जिस संख्या से भाग किये हो उसको इसके सामने लिखना और जो उपर गया है ना उपर उसको इसके नीचे लिखना अब फिर यहाँ पर जो संख्या आई है जैसे दो उसको फिर से भाग करोगे आप दो से एकदम जीरो से बताएंगे आपको तो दो एककम दो घटा लोग इतके आएगा जीरो आएगा मतलब खतम हो जाएगा फिर आपने दो से भाग किया उपर कितना है वन न वन को इसके नीचे लिखोगे जब एक आजाएगा तो यहीं पर छोड़ देंगे एकदम बेसिक फंड़ बता रहा हूं वर्गमूल का आप क्या करोगे संख्या चार थी न इसके आगे आप इसको लिखोगे दो गुड़ा दो दो ही बार तो था ना इसमें अंडर रूट लगा था इस पर क्या करोगे अंडर रूट लग गया वर्गमूल के अंदर दो दो नंबर का फेयर बनता है फेयर मतलब जोड़ा कपल मतलब भी जोड़ा होता है बट यहां फेयर बोलेंगे तो इसमें से एक दो बाहर निकल जाएगा और वो रूट से बरी हो जाएगा यानि कि एक आ गया उद्धर आ गया ये बिलकुल सुरू से है एक दम बेसिक अगर आपका अच्छा दो में पढ़ोगे तीन में तब भी आपको कोई ऐसे ही बताएगा जबकि आप तो मास्टर बने वाले हो ठीक ना तो सीखने की कोई उमर नहीं होती है आगे थोड़ी नंबर ले लेते हैं बड़ा सा देखिए एक चुली होता क्या था टाइम हम अपना 60 मिनट लगाते थे आपकी 15 मिनट की कलास को रिकार्ड करने में लेकिन ये मिटाते थे तो रोंक देते थे बगल में सिस्टन्ट होते थे फिर हमने कुछ लिखा विच विच में रोंकते थे टाइम हमारा लास होता है आप लोग सोचते हैं पहली कलास में कि 20 तक का वर्ग रट लो आप लोग है ना तो इसका वर्ग मूल 3 आ जाएगा इसका आ जाएगा 11 बिना हल किये देख करके बता देना पी विएर स्टेडी के स्टुडेंट्स को इतना आना चाहिए 361 है तो क्या होगा 19 होगा ना होगा की नहीं होगा 324 है तो क्या होगा बताना 18 का कितना होगा अरे 18 ठेक 144 के चार हांसी लाया 14, 18, 18, 18, 14, 32 होता है की नहीं तो ये सब तो आप लोगों को राटा होना चाहिए अब बात आती है थोड़े बड़े नमबर लेके चलते हैं कि छोटा तो आप सब लोग कर लेंगे है ना तो पहले हम वर्गमूल को ही एक तरफ करते हैं बाद में और आगे चलिए अब इसके आगे हम आपको दिखाते हैं देखिए एकदम बेसिक बेसिक कांसेप्ट हम लोगों ने सिख लिया है उस तरफ से आप वर्गमूल बताएं कि उन्चा सो का चौसट सो और एक सब कही सो का ठीक ना अब थोड़ा तारकिक सवाल करते हैं देखो डारेक्ट हो सकता ना आए बर इच्छा में आपके तो वो कौन सी संख्या है जिसको यदि उसी संख्या से गुड़ा करें तो 36 होगा बताएं वो कौन सी संख्या है जिसको उसी संख्या में गुड़ा करें तो 36 होगा हर कोई सोच सकता है यह चोटा सा यह छे को छे में गुड़ा करोगे 36 होगा यानि इसका आंसर कितना हो जाएगा 6 हो जाएगा क्योंकि 6 में ही 6 का गुड़ा करोगे तो 36 होगा बाकि और कोई ऐसी संख्या नहीं है जिसको आपस में गुड़ा करोगे तो 36 आएगा कोई नहीं है अगला वो कौन सी संख्या है अब आप लोगों के मन में आ रहा होगा इसको ऐसे कैसे लगा दिये कोई भी नरूल का तो मैं इसको पहले बताया देता हूँ देखिए, कहरा कि वो कौन सी संख्या है जिसको यदि उसी में गुड़ा करें तो 36 आएगा तो मान लो कि वो क्या है वो संख्या यक्स है तो चलिए 6 से गुड़ा करना यक्स में बराबर कितना आएगा 36, यह तो कहरा था न तो यहां से अगर आप यक्स की बैलू निकालोगे तो 36 बटा 6 होगा काटोगे तो 6 आजाएगा यानि फाइनल में यक्स इक्कुल कितना आएगा 6 बात समझ में आई अगला वो कौन सी संख्या है जिसको यह दि उसी संख्या से गुड़ा करें और प्राप्त गुड़नफल का वर्गमूल आठ होगा बताइए उसी संख्या से गुड़ा करें और फिर जो गुड़नफल आएगा उसका वर्गमूल आठ आएगा अब आपके मन में जो सवाल होगा उसका अंसर तो तुरंता आ गया वर्गमूल आठ आएगा या आठ होगा पहले से कह रहा है खुद से सोच लो कि भाई आठ किसका वर्गमूल होता है 64 का होता है एक यूनिक नंबर है और इसका मतलब जो गुड़नफल है वो 64 आ रहा है कहरा कि कौन सी संख्या जिसको जदे उसी संख्या से गुड़ा करें तो गुड़नफल 64 आएगा आप बताओ किसको खुद में गुड़ा करने पर 64 आएगा आठ कााट में गुड़ा करोगे 64 आएगा और 64 कवर्ग मूल फिर से 8 हो जाएगा तो इस तरह से आप इसको भी कर सकते हो इसके लिए आप यहाँ पर मानोगे कि माना वो संख्या क्या है यक्स है तो यक्स का क्या करोगे उसी संख्या में गुड़ा करोगे तो क्या आएगा मतलब समझना अभी यहाँ पर एक मिनट थोड़ा सा समझना फिर आपको बताते हैं आगे देखिए उपर वाला भी आपको इसी रूल से लगाना था उपर वाला भी जो है आप यही रूल लगाएंगे क्यारा कि कौन सी संख्या जिसको यदि उसी संख्या से गुड़ा करें और प्राप्त गुड़नफल का वर्गमूल आठ होगा तो उसी संख्या से गुड़ा करें संख्या हमने एक्स मान लिया तो यक्स को एक्स में ही गुड़ा करो तो और प्राफ्त गुडनफल का जो वर्गमूल है वो क्या आएगा आठ आएगा यानि कि इधर जो है वर्गमूल जो आ रहा है प्राफ्त गुडनफल का कितना आ रहा है आठ आ रहा है अब आप सोचिए वर्गमूल आठ कब होता है वर्गमूल 8 कब होता है जब 64 आता है न इधर साइट देखो 64 आता है न तब ही होता 8 तो यहाँ पर आप इसको 64 लिख सकते हो इस तरह से ठीक न तो यह X का स्क्वाइर एक कुल कितना हो जाएगा 64 हो जाएगा X बराबर इसको आप 8 लिख सकते हो कई तरीके हैं लगाने का फिलहाल इसको टेंसर मत लेना इससे इसी तरह से आप उपर वाला जो है X ही इसको मान सकते हो जादा आसान रहेगा तरीका भी सही रहेगा यहाँ पर आप X का X में गुड़ा करोगे फाइनल में आपका X का स्क्वाइर आएगा X का X का X क्वाइर इक्वल कितना आएगा 36 आएगा तो यहाँ से आप X का बैलू निकालोगे तो 6 आएगा बात समझ में आया ना तो मतलब को मिला के वही सब होगा अब चलिए हम आपको थोड़ा और आगे लेके चलते हैं पूरा देखना क्लास को मिस मत करना बीच में इसी तरह से आप भिन्नों कभी वर्गमूल कर लेंगी ठीक ना भिन्न मतलब फ्रेक्शन जैसे 3 अपान 4 है इसका घाद 2 है मतलब यह वर्ग है तो क्या होगा इसका मतलब कि 3 का 3 में 2 बार गुड़ा हुआ चार का चार में 2 बार गुड़ा हुआ यानि कि 3 बटा 4 को 2 बार आपस में गुड़ा कर लिया यह 9 बटा 16 आ गया अब अगर इसका वर्गमूल करने की बात बोलें अंडरूट 9 अपान 16 तो कैसे करोगे आपको 9 का वर्गमूल करना है 3 हो जाएगा और 16 का करना है 4 हो जाएगा इस तरह से इसका आप वर्गमूल दोनों कर सकते हैं हाँ इसमें अगर कोई आपको दूसरा सवाल दे दे इतना है तो इसको कैसे करोगे इसको भी वैसे कर लेना आपको 7 अफान 3 को 2 बार मल्टीपल करना है क्योंकि इसकी घादो लगी है ना सेबन का सेबन में कर लो और 3 का 3 में क्योंकि हमने आपको भिन्नों का जोड़ घटा ना गुड़ा भाक सी खाया लेड़ी ना अब अगर आप से कहीं वर्गमूल फूचे कोई या कहीं निकालना हो 49 अपान 9 एक बात याद रखना ये जो वर्गमूल की टंडी है ना अगर ये बीच वाली लाइन तक आती है तो इसका मतलब ये होता है कि दोनों का अंस और हर दोनों का वर्गमूल निकालेंगे और हाँ इन दोनों में अंतर है अगर ये 49 ऐसे होता है और यहाँ 9 होता है इसका मतलब ये केवल अंस का वर्गमूल करेंगे हर का नहीं करेंगे ये बहुत छोटी बात है याद रखना तो यहाँ पर देखो नीचे तक आ रही है यहाँ पर भी देखो नीचे तक आ रही मतलब दोनों का वर्गमूल होगा बट यहाँ पे देखो एक दम उपर है ना इसका मतलब किवल एक का होगा तो यह मतलब समझना आप लोग भिन में क्या करते हैं इसमें 49 का आप वर्गमूल अलग से करोगे सेबन आयागा जो कि आप देख सकते हो करके 9 का करोगे तो 3 होगा इस तरह सेबन आपांथरी यह आपको मिल जाएगा यह बिल्कुल छोटे छोटे नंबर्स हैं जिनें आप लोगों ने देख लिया अब हम बात करते हैं घन मूल की चलिए ठीक है क्यूब की बात करते हैं बीना वीडियो को रोंके पुस्किये हुए आप लोग जल्दी से और फास्ट किया करिए क्योंकि जब वीडियो को रोंकने का टाइम नहीं देते आपको तो आप थोड़ा सा पीछे करके देख लिया करिए ठीक ना अब चलिए क्यूब की बात करते हैं क्यूब मतलब घन आब ये घन क्या होता है लुहार का घन नहीं सव सोनार की एक लुहार की सुना एक नहीं देखिए इसका मतलब जैसे घन क्या होता है किसी भी संख्या का तीन बार आपस में गुड़ा कर देने पर जो गुड़न फल आता है वो संख्या का घन खालाता है क्यूब तो नो का जो है तीन का घन क्या होगा तीन गुड़ा तीन गुड़ा तीन मतलब तीन तरिक का नो तरिक 27 कुछ लोग सोच रहे होंगे कि तीन का घन तीन का है किया मत करो तीन दो कर लो न इसमें सवी की घात तीन ही लगेगी चाहे जो संख्या हो क्योंकि घन का मतलब होता है तीम क्यूब बोलते हैं इंगलिस में तो दो का अगर तीन बार आप गुड़ा करोगे तो क्या मिलेगा दो दूना चार दूना आठ उस तरह से आप पांच कभी कर लो ये देखिए 25 पंचे 125 मतलब अब आप समझ गए होंगे कि कोई भी संख्या का जब क्यूब करते हैं उसको तीन बार गुड़ा करते हैं अगर ये क्यूब रूट की बात करें तो चलो ठीक है हमने ले लिया 125 125 का हमें क्या निकालना है क्यूब रूट निकालना है क्यूब रूट में ध्यान देना या तो लिखा रहेगा कि घनमूल निका लिए या फिर यहाँ पर तीन लिखा रहेगा यही अंतर होता है अगर हमने ऐसे लिख दिया मतलब एक जामपल के लिए 125 लिख दिया यहाँ पर कुछ न लिखा तो इधर भी कुछ नहीं लिखा इसका मतलब यह वर्गमूल करा जाएगा घनमूल नहीं क्योंकि घनमूल में हमेशा यहाँ पर तीन लिखा होगा अगर यहाँ तीन नहीं लिखा तो इधर लिखा होगा इसका घन बताओ अगर कुछ नहीं लिखा तो वर्गमूल मानते हैं ठीक ना औरे वैसे जी एक मिनट जैसे अगर चार लिखा है तो ये क्या है? प्लस फूर माना जाता है चाहे यहां पर अगर प्लस लगा दो तो कोई गलती नहीं है बट अगर minus लिखना है तो आपको ऐसे लिखना होगा तभी कोई minus मानेगा वर्ना अगर वैसे four लिख दोगे तो कोई minus ना मानेगा मतलब धन का चिन शिपा रहता है वैसे इसमें under root में जो है square शिपा रहता है लेकिन अगर cube दिखाना है तो 3 लिखके दिखाना होगा या फिर लिखना होगा तो इसको करते कैसे हैं जड़ा देखना आपके सामने ही हम आपको करके दिखा रहे हैं बस देखते रहना देखे इसमें क्या करते हैं एक्चुली ऐसे ही factorization करते हैं इसका भी गुड़नखंड करते हैं और गुड़नखंड करने के बाद में आगे की प्रकिरिया करते हैं गुड़नखंड कैसे करते हैं ये ऐसे 25 कब 5 में गुड़ा करोगे 125 आएगा अरे जी ऐसे करते हैं जैसे अभी उधर करा था ना ये 125 का कर लो पांच से ही कटेगा पांच उनन दस पचम पचीस फिर पांच से कटेगा पचम पचीस पांच एकम पांच यही जो नमबर इधर कटके आते हैं वही नीचे लिखे जाते हैं इधर साइड में और हाँ इसमें तीन तीन का जोड़ा बनता है तो यह देखो एक सो पचीस का घनमूल पांच आ गया न तो यह पहला चैप्टर है डियलेड वालों के लिए घन घनमूल वर्ग और वर्गमूल जो आप लोगों ने देख लिया कलास भले छोटी हो लेकिन टॉपिक आपका क्लियर होना चाहिए यह डियलेड वालों के लिए ही नहीं है बलकि सभी के लिए है बेसिक कांसेप्ट टेट सी, टेट, SLC, बाइंक, रेलवेस सब के लिए है अब हम बात करेंगे परफेक्ट रूट और नन फरफेक्ट रूट देखिए परफेक्ट रूट का मतलब समझना पूर्ड वर्ग संख्या कहने का मतलब जिसका वर्गमूल निकालिये तो पूरा पूरा आजाए एक पूर्ड संख्या आए वो परफेक्ट रूट होता है जैसे अगर हम आपको बोलें कि चार का वर्गमूल निकालिये एक परकार से ये परफेक्ट रूट नहीं है इसको तो छोड़ दो यहीं फर अभी आगे समझते चलना जैसे अगर बड़ी नंबर में ले करके चले हम आपको तो 36 का और गमूल 6 आ जायागा ना आ जायागा ना लेकिन अगर हम आपसे 35 का और गमूल बोलें पिर 35 का इसको 2 से काटोगे 18 आएगा फिर 2 से काटोगे 9 आएगा फिर 3 से काटोगे 3 तरीक का 9 और फिर 3 से यानि की फाइनल में आपका जो आएगा नीचे वो 2 x 2 x 3 x 3 ये आपको मिलेगा इसमें 2 x 2 का आप फेयर बना लोगे तो एक 2 निकल जायागा उसमें से एक 3 निकल जाएगा तो वर्गमूल हट जाएगा इस पे से कुल मिला के final में 6 आ गया ना आया ना चलो ठीक है अभी आगे से हटेंगे तो आप लोग note करना उस तरह से आप 35 का करके देखो तो जी जरा सा 2 से काटोगे तो 35 पहला नमबर तो डिवाइड नहीं होगा और पूरी तरह फे डिवाइड होना चाहिए 3 से भी नहीं होगा 4 ये 5 से होगा 5 से बन जा और 7 जरा ध्यान से देखिए 5 और 7 आ रहा है न तो इसमें अब अगर आप इसका पेर बनाओगे 5 और 7 का तो न तो 5 का पेर बन रहा है न 7 का बन रहा है चुकि 5 भी अकेला है 7 भी अकेला है तो ये कभी दूसरे से अलग हो ही नहीं सकते हैं जैसे इसमें देखिए ये दोनों जोडी में थे ना पेर था न दोनों का अलग अलग एक जोड़ा से इसमें से एक दो निकल गया है इसमें से एक तीन निकल गया तो मिला के छे हो गया बटिन का तो कोई है नहीं साथ ही आगे पीछे तो कैसे निकलेंगे ये ये नहीं निकलेंगे ये एक आपस में ही इसी में बने रहेंगे और 35 का उतना ही आएगा तो ये जो संख्याएं है 35 जो है 7 जो है या फिर आप इसमें 41 ले लो कुछ भी नंबर जिसका पूरी तरह से वर्गमूल नहीं होता है वो नन फर्फेल डूट होते हैं ऐसी बहुत सारी संख्याएं है और कुछ संख्याएं हैं इसमें सुद्ध और असुद्ध भी होता है उसको इतना डीटियल में हम आपको यहां पर नहीं बता रहे हैं अगर आप लोगों को जरूरत होगी तो बताईएगा वो भी आपको बता दिया जाएगा चुकि ये डीलेट के बेस पे चल रहा है अगर आप बेसिक मैद देखेंगे जीरो लेबल का तो उसमें भी आपको बताया जाएगा इनमें दोनों में थोड़ा सा अंतर होता है देखे लाइट थोड़ा जा रही आ रही है अंतर क्या होता उसको भी देख ले ना जैसे है अगर आप देखिए हाँ पर 256 का और गमूल करेंगे कितना आएगा बताये यह तो 14 का साथ होता है ना आप लोग इसको कर ले जाओगे इसको छोड़िए कोई भी नमबर ले लिजी आप 280 ले लिजी 280 इसका अगर हम और गमूल करते हैं तो 2 से काटेंगे यह देखो आगया फिर 2 से काटेंगे और फिर 2 से काटेंगे देखते जाना 5 से काटोगे और फिर यह आया ना ठीक अब अगर हम इसका और गमूल की बात करें तो देखिए 2 का एक जोड़ा बन गया यह पांच और 7 तीन बार था और 5 साथ था ना इसमें देखो जोड़ा बनाओ तो एक जोड़ा तो बन जारा दो का बागी कोई जोड़ा बन रहा है नहीं बन रहा है तो जो जोड़ा बन जारा वो तो दो बाहर हो गया इनका सब का जोड़ा नहीं बन रहा है दूई पंचे 10 सते 70 तो ये 70 अंदर में ही रहेगा ये एक परक की कुल मिला करके 35 फिर से अंडर रूट में हो गया था पूरा पूरा बट इसमें देखो आधा बाहर निकल रहा है कुछ ना तो ये सभी संख्याओं के बारे में और ये सभी कारविधियों के बारे में आपको मालूम होना चाहिए तो आज का ये कलास यहीं पर खतम होगा आपने देख लिया क्यूब देख लिया क्यूब रूट देख लिया वर्ग देख लिया और वर्ग रूट भी देख लिया जैसे एक नंबर हम आपको और भी बता दें क्यूब वाले में कोई भी नंबर ले लो 11 गर हमें 121 121 का 11 से करोगे 1331 आएगा अब अगर आपको इसका क्यूब रूट करना हो तो क्या करोगे 1331 का बताओ कितना हैगा इसका आप जब क्यूब रूट करोगे पहले गुड़नखंड करोगे तो 11 गुड़े 11 गुड़े 11 मिलेगा और इसका आप 3 जोड़ा बनाओगे तो 11 आजाएगा लेकिन अगर आप इसको काटने लगते हो यहाँ पर गुड़नखंड बहुत बड़ी बात होती है 1331 जीन लोगों को नहीं आद है उनको इसको काटने पसीने छूटने लगते है चुकि 1,2,3,4,5,7,8,9,10 तक यह किसी भी संख्या से पूरा तरह फिर नहीं करता है यहाँ पर काटने का मतलब यह है कि जैसे आपने 7 को 2 से भाग किया तो 2,3,6 आया ना गटाने पेक आ गया तो आप 7 को 2 से भाग यहाँ पर नहीं कर सकते हो ऐसी इस्तिती में यह इसको 2 से काटना गलत है चुकि वहाँ से स्पल बच रहा है ठीक ना अगर आप इसको 7 को 7 से ही काटोगी यह 7 जा नीचे 0 आया ना तो अगर नीचे 0 आयागा वह ऐसी इस्तिती में आप इसको यहाँ काट सकते हो मतलब 0 आना चाहिए 7 वंजा 7 यह तरीका सही है तो इसको अगर आप किसी से भी नंबर से काटोगे पहले तो कटेगा नहीं है 11 से ही कटेगा तो यह तो छोटी छोटी बाते हैं हम आपको बता रहे हर एक कलास को देखना अगर किसी कलास में कोई दिक्कत होती है तो बिल्कुल ना घबराना आप कंप्लेन कर सकते हैं आपको नंबर दिये जाएगा आपकी समस्या को दूर किया जाएगा लेकिन आपना विस्वास को बना के रखना ये सबी क्या है इने बोलते हैं क्या एक परकास से परफेक्ट क्यूब बोल सकते हैं आप और इसमें देखिए कुछ संख्या का क्यूब हो जाएग और कुछ का ना हो आईसी भी कुछ संख्याएं होती है जैसे देखिए दो दूना चार दूना आठ होता है न जरा गवर से देखना आठ अगर हमने लिख दिया सोला और सोला का घनमूल बताओ अब बताई सोला का घनमूल होगा नहीं होगा काई नहीं होगा जो कुछ नहीं होगा आपके सामने दिखेगा दो से काट दो आठ है दो से काटोगे चार फिर दो से काटोगे दो और दो से काटो एक चार बार दो दो का गुड़ा हो रहा है न तो कर लो आपके सामने ही है दो गुड़ा दो गुड़ा दो गुड़ा दो इसमें क्या करेंगे तिन तिन का पेर बनाओ जल्दी से तो ये आप एक पेर तो बना लोगी एक पेर अगर आप बनाओगे टू टू जा फो टू जाए टू जाए टू जा शिक्स्टीन होता है न इसमें से एक टू तो बाहर निकल जाएगा बट ये एक टू तो अंदर में फसा है न क्योंकि इसका तो कोई पेर है नहीं तो इसका अगर वर्गमूल करोगे और स्वरी घंमूल करोगे तो क्या आएगा इसका खणमूल two into root two आएगा ये घhof है अगर इसी का वर्गमूल की बात करें 16 का तो बड़े प्यार से आ जाएगा ये क्यों क्यूं आएगा क्यूंकि वर्गमूल अलग होता है बिलकुल इसमें दो-दो के पेर बनते हैं और फाइनल में दो पेर बन जाएंगे एक दो इसमें से निकल जायागा एक इसमें से निकल जायागा तो चार आ जाया कवरकमोल बात समझ में आए ना, एक दम basicज़ बता रहाँ कहीं नहीं मिले गए ये सब और हाँ, अगर आपको मेध नहीं आती है, आप वाजतों में सीखना चाहते हो, दिल में आपके सीखने की चाहत है, तो आप इस नमबर को नोट कर लीजिए, और इस नमबर पर आप जोईन DLA लिख करके मैसेज करेंगे, और मैसेज करने के पहले हम आपको बता दें, आपको कम आपको छोटा सा योगदान सिचा के छेतर में सिर्फ एक बार देना है पूरे समेश्टर की मायत के लिए आप आसानी से घर बैठे पढ़ सकते हैं वाटसाप पे सारी कलास मिलेगी उससे आप यूटूब पर देख पाएंगे तो जिनको देखना है ठीक है देखिए जिनको नहीं करना है बिल्कुल यूटूब पर जो मिले देखते रही है एक भी रूपया नहीं देना है बिल्कुल फ्री में देखो चुकि इंडिया वालों की यही तो बेस से पहचान है कि सब कुछ फ्री चाहते हैं है ना तो कोई बात नहीं है चलते हैं आज के लिए बस इतना ही आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद अगर अभी ता कलास को लाइक निके तो लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों में सेयर कर दीजिएगा क्योंकि पढ़ेगा इंडिया तभी बढ़ेगा इंडिया हर किसी को पढ़ाईए हर किसी कुछा ग्रूप करिए जिससे कि कुछ दिन लाइफ और दुनिया और चल सके इनी बातों के साथ बहुत बहुत धन्यवाद साधे चार बजे से आपकी अगली कलास होगी उसको भी देखना आप लोग साधे चार बजे से आपको ये वीडियो जो है PBR Study लहबा चैनल पर सुबा चार बजे से और दूसरा साधे चार बजे से चुकि डियलेट की दो कलास डेली होती है ठीक ना PBR Study ग्रूप चैनल पर साम साधे साथ बजे से ओ सारी माफ करिएगा PBR Study ग्रूप चैनल पर साम साधे नौ बजे से और सवा दस बजे से होता है इसके अलावा फेस्बुक पर आप इन कलासों को देख सकते है उसका टाइम अभी डिसाइड नहीं कि आगे आपको बता दिया जाएगा तो ये तीन फिलेट फार्म पर आपकी कलाफे चलती है सेम टू सेम आप कहीं भी देखिए कभी भी देखिए तो साथियों आज के लिए बस इतना ही एक बार फिर से जैहिंद जैभारत देखते रहिए आपका अपना PBR Study और दोस्तों को भी सेयर करते रहिए उन्हें भी जागरूप करते रहिए थैंक्यू